Welcome to you all at my YouTube channel Study Time with S.K. Hello, this is Sonali Kumari और इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं E S O twelve society in India के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे हम इस वीडियो के अंदर। ये इलेक्टिव कोर्स है सोशियोलॉजी में, तो क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है शॉर्ट नोट्स। ये जो शॉर्ट नोट्स हैं वो सेक्शन सी में आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जहाँ पर आपको फोर क्वेश्चंस दिए होते हैं। किसी भी दो क्वेश्चन को ऑप्ट करके आपको उनका आंसर देना है, हंड्रेड वर्ड्स में आंसर देना है और six marks for each question आपको दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर वन है शॉर्ट नोट्स। तो शॉर्ट नोट्स के लिए हमने ये कुछ पॉइंट सेलेक्ट किए हैं जो कई बार एज अ क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और एज अ शॉर्ट नोट तो पूछे जाते ही हैं, तो आपको इन सभी पॉइंट्स के लिए प्रिपेयर करना होगा। कई बार इन्हीं पॉइंट्स को डिफरेंस के लिए भी पूछा जाता है, जैसे कि पोरोस पोरोकिलाइजेशन है और यूनिवर्सलाइजेशन है, तो दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है ये पूछ लिया जाएगा। फिर जजमानी सिस्टम जो है इसका क्या रोल है, क्या इस क्या इसके फीचर्स हैं, ये सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर पूछ लिया जाएगा। फिर कॉन्सेप्ट ऑफ जेंडर है, इसके लिए भी क्वेश्चन बनता है और जेंडर स्टीरियोटाइप के लिए भी क्वेश्चंस बनते हैं। तो ये वो पॉइंट्स हैं जिनके लिए आपको प्रिपेयर करना होगा। आगे भी शॉर्ट नोट्स के पॉइंट आपके स्क्रीन पर हैं, जैसे कि difference between organised and unorganised sector है, फिर कॉन्सेप्ट ऑफ जेंडर है, लैंड सेटलमेंट है। तो इस तरीके के जो पॉइंट्स हैं इनको आपको प्रिपेयर करना है। क्वेश्चन नंबर टू की बात कर लेते हैं। यहाँ से हम उन क्वेश्चंस को लेकर के आए हैं जो ट्वेल्व मार्क्स में पूछे जाते हैं, सेक्शन बी में होते हैं और इनके लिए आपको 250 वर्ड्स में आंसर देना होता है। सेक्शन बी के अंदर भी आपको ऑप्शन मिल जाता है जहाँ पर सिक्स क्वेश्चंस होते हैं, आपको किसी भी फोर क्वेश्चन को ऑप्ट करना होता है। क्वेश्चन नंबर टू की बात कर लेते हैं अब। Distinguish between feature of kinship system in North and South India. North और साउथ इंडिया के अंदर जो किनशिप सिस्टम है इसके साइलेंट फीचर्स के तौर पे आपको इन्हें डिस्टिंग्विश करना है, इनके डिफरेंस बताना है। कई बार सिमिलैरिटीज़ भी पूछी जाती हैं तो आपको उसके लिए भी प्रिपेयर करना होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है examine the interlinkages between caste and politics. Caste और पॉलिटिक्स के बीच में क्या इंटरलिंकेज है, आपको इसका एग्जामिन करना है इस क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन नंबर फोर है examine the role of leadership in social movement. Social movement के अंदर लीडरशिप का क्या रोल होता है उसको एग्जामिन करना है इस क्वेश्चन के अंदर। यानी कि जो क्वेश्चंस हैं वो इम्पॉर्टेंट हैं और वो क्वेश्चंस हैं जिनके बारे में आप बहुत ही अच्छा कंटेंट बना करके दे सकते हो, लेकिन अपने टाइम को ध्यान में रखते हुए ही आपको इन सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। और टाइम मैनेजमेंट के लिए हमने एक वीडियो बनाया है एग्जामिनेशन हॉल स्ट्रेटजी के नाम से, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, आपको अपने एग्जाम में आंसर शीट को सेट करने में बहुत मदद मिलेगी। क्वेश्चन नंबर फाइव है discuss the relationship of Christianity and Hinduism in Kerala. Kerala में क्रिश्चियनिटी और हिंदुइज्म का जो रिलेशन है आपको उसको डिस्कस करना है इस क्वेश्चन के अंदर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। Examine the ideal of joint family living in India.
इंडिया में जो जॉइंट फैमिलीज रह रही हैं उनका आइडियल क्या है, आपको उसको एग्जामिन करना है इस क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन नंबर सेवन है discuss various approaches to study poverty in India. गरीबी को स्टडी करने के लिए भारत में कितने सारे अप्रोचेस, कितने सारे स्टेप्स उठाए गए, वेरियस अप्रोचेस, इन सभी के बारे में आपको यहाँ पर डिस्कस करना होगा। क्वेश्चन नंबर एट है discuss the approaches to tribal development in India. जो ट्राइबल्स हैं उनके डेवलपमेंट के लिए हमारे देश में क्या-क्या अप्रोचेस, क्या-क्या स्टेप्स लिए गए हैं, उसको आपको यहाँ पर डिस्कस करना है। इसी तरीके से जो ट्राइबल्स हैं उनकी लाइफ में किस तरीके से इंडस्ट्रियलाइजेशन का इफेक्ट होता है, मॉडर्नाइजेशन का इम्पैक्ट होता है, इस चीज़ के बारे में आपको यहाँ पर बताना होगा। डिफॉरेस्टेशन का क्या इम्पैक्ट है हमारे इंडिया के आम जनमानस पे, इसके लिए भी क्वेश्चन बनता है, तो आपको उसके लिए भी प्रिपेयर करना होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पर discuss the impact of green revolution in India. Green revolution, हरित क्रांति का क्या इम्पैक्ट रहा हमारे भारत में, इसके बारे में आपको यहाँ पर डिस्कस करना होगा। इस क्वेश्चन के अंदर आप इसमें इसकी गुण भी बता सकते हो, क्या-क्या इम्प्लीमेंटेशंस आई, एग्रीकल्चर किस तरीके से चेंज हो गया, इन सारी चीज़ों को आप इस क्वेश्चन के अंदर डा-, डाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है discuss the belief system of Sikhism. Sikhism का बिलीफ सिस्टम क्या है, आपको इसके बारे में डिस्कस करना है इस क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन नंबर इलेवन है explain the marriage rules in the Dravidian kinship system. Dravidian kinship system के अंदर मैरिज के क्या रूल्स हैं, आपको इसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करना है क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है examine the impact of modernisation on tribes with a suitable case study. इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा समझाना चाहूँगी। यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ है सुटेबल केस स्टडी, आप देख रहे हो अपने स्क्रीन पे। तो इस टाइप के जब भी क्वेश्चंस आते हैं तो इसको सबसे पहले इस टाइप के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के लिए आपके बुक के अंदर, कोर्स बुक के अंदर में केस स्टडीज़ दिए होते हैं। ये वो केस स्टडी होते हैं जो सच्ची घटनाओं पे होते हैं। तो आपको एक सच्ची घटना लेकर के ही उसके बेसिस पे ही इम्पैक्ट बताना है कि मॉडर्नाइजेशन, आधुनिकीकरण का क्या इम्पैक्ट होता है ट्राइब्स की लाइफ में। एक केस स्टडी के थ्रू आपको इसे एग्जामिन करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है discuss the emergence of Christianity in India. Question number fourteen, examine the major problems of urbanisation in India. Bharat के अंदर अर्बनाइजेशन से रिलेटेड कौन-कौन से मेजर प्रॉब्लम्स रहे हैं उसको आपको यहाँ पर एग्जामिन करना होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है outline the main features of caste system. हमारे इंडिया में कास्ट सिस्टम का क्या-क्या फीचर रहा है, हम्म, उसको आपको यहाँ पर डिस्कस करना होगा, उसे आउटलाइन करना है। इसे आप पॉइंट वाइज भी इस क्वेश्चन के आंसर को दे सकते हो। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है what are the main challenges to nation building efforts in India. ये जो क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन, ये एज ए ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन के लिए भी पूछा जाता है, तो इसके लिए आपको अच्छे से प्रिपेयर करना होगा। एक और चीज़ की differentiate between nation and state, ये क्वेश्चन भी बनता है, तो इसके लिए भी आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। और नेक्स्ट जो सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन है संस्कृताइजेशन पे रिलेटेड है, एक सुटेबल एग्जाम्पल के थ्रू आपको इस कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करना है। संस्कृताइजेशन का जो पॉइंट है ये हमने शॉर्ट नोट्स में भी चूज़ किया है, तो वहाँ पर भी आप संस्कृताइजेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हो और इसके लिए भी प्रिपेयर कर रहे हो, तो आप समझ सकते हो कि ये जो पॉइंट्स हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
आगे क्वेश्चन नंबर 18 है, explain how the media reinforces gender stereotype. Question number 19, discuss the impact of new economic policy on rural economy. Rural economy में न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी का क्या इम्पैक्ट रहा, आपको इसको यहाँ पर डिस्कस करना है। क्वेश्चन नंबर 20 है, in what way did commercialisation of agriculture affect the jajmani system. Jajmani system को किस तरीके से अफेक्ट किया कमर्शियल हो जाना एग्रीकल्चर का, किस वे में इसने अफेक्ट किया, आपको इस चीज़ को यहाँ पर एक्सप्लेन करना है, उन वेज को आपको यहाँ पर बताना है बेसिकली। क्वेश्चन नंबर 21 है, discuss the matrilineal system of the Khasi tribe. Khasi tribe में जो मैट्रिलिनियल सिस्टम चलता है उसको आपको यहाँ पर डिस्कस करना होगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, factors affecting women's work in India. Women's work को फैक्टर कौन-कौन से वो फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, और इसको आप पॉइंट लिखने के बाद में थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन करके अगर आप इस क्वेश्चन को प्रेजेंट करते हो तो काफ़ी खूबसूरती से आप इस आंसर को प्रेजेंट कर पाओगे। क्वेश्चन नंबर 23 है, describe the main features of backward classes in India. Backward classes के मेन फीचर्स के बारे में आपको यहाँ पर डिस्क्राइब करना है क्वेश्चन नंबर 23 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 24 है, examine the practice of sati pratha as a crime against women. Women के अगेंस्ट एक टाइप का क्राइम है सती प्रथा, इसके बेसिस पे आपको एक एग्जामिन करना है, इसके बेसिस पे आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर 24 के अंदर। क्वेश्चन नंबर 25 पे आ जाते हैं, discuss the dynamics of agrarian class structure in India. आगे आते हैं अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 26, और यहाँ से वो क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं जो 20 मार्क्स के क्वेश्चन हैं, यानी कि 500 वर्ड्स में आपको उनके आंसर देने होते हैं। यहाँ पर भी आपके पास ऑप्शंस होते हैं, 4 क्वेश्चंस होते हैं जिसमें से आपको किसी भी दो क्वेश्चन को ऑप्ट करके आंसर देना होता है। क्वेश्चन नंबर 26 है, discuss the various approaches to study ecology. Ecology को स्टडी करने के जो अप्रोचेस हैं आपको उन्हें यहाँ पर डिस्कस करना है। क्वेश्चन नंबर 27 बॉन्ड से रिलेटेड क्वेश्चन, और हर बार आप समझ लीजिए कि हर दूसरे क्वेश्चन पेपर में आपको इस तरीके का एक क्वेश्चन मिल जाएगा जो बॉन्ड ऑफ यूनिटी पे बेस्ड हो। Discuss the socio cultural bonds of unity in India. Question number 28 है, discuss the factors of disintegration of joint family in India. कौन कौन से वो फैक्टर्स हैं जिनके वजह से जो जॉइंट फैमिलीज हैं वो डिसइंटीग्रेट होनी शुरू हो गई। एक और क्वेश्चन बन जाता है कि अर्बनाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन का क्या इम्पैक्ट रहा हमारे जॉइंट फैमिलीज़ में, किस तरीके से इन दोनों फैक्टर्स की वजह से जो जॉइंट फैमिलीज़ हैं वो डिसइंटीग्रेट होने लग गई। 29 नंबर का क्वेश्चन है, examine the changes in the caste system. जो कास्ट सिस्टम है उसके अंदर किस प्रकार से चेंजेस आ रहे हैं इसे आप लिखिए। क्वेश्चन नंबर 30 है, explain the major types of transfer of material wealth in villages. Villages में जो ट्रांसफ़र ऑफ मटीरियल वेल्थ है वो ट्रांसफ़र होता है, आपको इसके टाइप्स यहाँ पर एग्जामिन करना है। इस क्वेश्चन को भी आप पॉइंट वाइज बहुत ही ब्यूटीफुली प्रेजेंट कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 31 है, family is the basic institution of rural societies, इसको डिस्कस कीजिए।
क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है explain patterns of urbanisation in contemporary India. समकालीन भारत में अर्बनाइजेशन के पैटर्न के बारे में आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे आ जाते हैं और यहाँ पर हमने और भी पॉइंट्स इस क्वेश्चन के अंदर इंक्लूड किया है, जैसे कि discuss various factors that give rise to social movements in India. Bharat में सोशल मूवमेंट्स को राइज करने के लिए, उनको आगे बढ़ाने के लिए, उन्हें उठाने के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो निर्णायक साबित होते हैं, आपको उन फैक्टर्स के बारे में लिखना है। यही क्वेश्चन कई बार इस तरीके से पूछा जाएगा कि डिफाइन कीजिए सोशल मूवमेंट को और फिर डिस्कस कीजिए इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स को। यानी कि पॉइंट्स और क्वेश्चंस तो यही होते हैं, पूछने का तरीका बदल जाता है, यानी कि आपको एक कोहेसिव वे में अपनी स्टडी को लेकर के जाना है। पॉइंट वाइज आप अपनी प्रिपरेशन को कीजिए ताकि कोई भी क्वेश्चन उस पॉइंट से अगर अराइज होता है तो आप उसके आंसर को काफ़ी अच्छे से दे पाएँ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है यहाँ पर, describe the nature of rural social structure in India. Question number thirty five, explain the classificatory nature of kinship terminology. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स यहाँ पर विलेज से रिलेटेड क्वेश्चन है। Villages are characterized by vertical interdependence of caste, इसको आप डिस्कस कीजिए। Question number thirty seven, what do you mean by modernisation? Modernisation से आप क्या समझते हो, आधुनिकीकरण से? Explain the impact of modernization on the tribal society in India with suitable illustrations. Illustrations के साथ आपको यहाँ पर इसे एक्सप्लेन करना है कि मॉडर्नाइजेशन का क्या इफेक्ट रहा है, क्या इम्पैक्ट रहा है ट्राइबल सोसाइटीज़ पर। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, India lives in the unity of diversity. आपको अब सोशियोलॉजिकल एनालिसिस के साथ एनालिसिस प्रोवाइड करते हुए इस स्टेटमेंट को आगे बढ़ाना है, इस स्टेटमेंट को प्रूव करना है कि हाँ, India lives in unity in diversity. Next question पे आते हैं, question number thirty nine, discuss the nature of religion politic in India. और क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, define marriage and its different forms. Marriage क्या है और इसके डिफरेंट फॉर्म्स क्या हैं, आपको इसके बारे में इस क्वेश्चन के अंदर डालना है। आप ये भी डाल सकते हो कि मैरिज के रूल्स जो हैं, दो रूल्स हैं, उन दोनों रूल्स के बारे में भी आप लिख सकते हो और इसके बाद इसके फॉर्म्स के बारे में लिखिए ताकि जो कॉन्सेप्ट है मैरिज का उसे आप काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओ। अपने आंसर को इस तरीके से प्रेजेंट कीजिए कि आप फर्स्ट टाइम अपने एग्जामिनर को ये कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कर रहे हो। इस तरीके से इंट्रोड्यूस मत कीजिए कि आपका एग्जामिनर इस क्वेश्चन पेपर को और आंसर की उनके पास है। इस तरीके से आपको प्रेजेंट नहीं करना है। आपको इस तरीके से प्रेजेंट करना है कि यू आर द वन और first who is introducing this concept to your examiner. तो ये तो था आज का वीडियो जहाँ पर आपने question number one to question number forty देखा ई एस ओ ट्वेल्व का सोसाइटी इन इंडिया। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अपने डिमांड वीडियोस के लिए भी आप हमें कमेंट कर सकते हो कि आपको आने वाले दिनों में किस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ चाहिए, किस कोर्स के लिए आप क्वेश्चंस चाहते हैं। तब तक के लिए स्टे ट्यून। जय हिंद, जय भारत।